भारत में आने वाली सभी नौकरियों की जानकारी और उनकी ट्यारी आपको इस चैनल के माध्यम से कराए जाएगी इसके लिए आप गवर्मेंट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाईए ताकि आपको जानकारी मिले सबसे पहले हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू वाल तो फ्रेंट्स आज है 20 अगस्त तो आज हम 20 अगस्त के जितने भी इंपॉंट क्रेंट फेयर होंगे वह सब इस वीडियो में डिसक्रिप्श करेंगे और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि यह क्रेंट फेयर आपके सभी कॉम्पिटिटिव एक्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा हैल्फूल होंगे और अगर आपको इसका पीडियाफ चाहिए तो वह आप हमारी टेलीग्राम चैनल से लिए सकते हैं हमारी टेलीग्राम चैनल का लिंक का आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर अपने टेल करेंगे उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे 20 अगस्त के करंट फिर जिसमें से सबसे पहला कोशन था आपका हाली में भारत के किस राज्य में पीपी नल फैनो टाइप नामक अनोखे ब्लड ग्रूप का पता लगाए गया है और दूसरा कोशन था जो कि आपके टेस्ट के लि यह भारत का पहला राष्ट्रिय कोशल परिक्षन संस्थान का उधगाटन किस राज्य में किया है तो महिलाओं के लिए भारत का पहला राष्ट्रिय कोशल परिक्षन संस्थान का जो उधगाटन है वो भारत के अंदर पंजाब राज्य में किया गया है तो इन दोनों कोश में देना होगा तो चलिए देखते हैं 20 अगस्त के करंड़ फेर्स आज का सबसे पहला कोश्चन है हाली में संयुक्त रास्ट्रे के किस पूर्व परमुख का निधन हुआ है तो अभी हाली में 18 अगस्त 2018 को संयुक्त रास्ट्रे के जो महासचीर थे जिनका नाम था कौफी अननान उनका हाली में स्विजर लैंड के अंदर निधन हो गया है और इनका जो निधन है वो किसी अपात कालीन बीमारी की वज़ा से हुआ है और इनकी जो उम्र थी वो 80 वर्ष की थी और ये संयुक्त रास्ट्रे के सात्वे महासची कर गया था और ये 1962 में ये विश्व स्वास्थे संग्ठन के प्रशाशनिक अधिकारी के रूप में भी काम कर चुके हैं और कौफी अनार दा एल्डर्स के अध्यक्ष भी रह चुके थे देखिए दा एल्डर्स जिसका जो स्थापना है वो नेलसल मंडेला ने की थी और य इसके बाद कशुक इंपा राश्टर के बारे में जान लेते हैं संयुक्तर राश्टर का जो हैड्क्वाटर है वो न्यू योउक में हैं और इसके स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी और 24 अक्टूबर 1945 को ही युनाइटेड नेशन्स डे मनाय जाता है और युनाइटेड नेशन के जो प्रेजिन में सेक्रेटरी है उनका नाम है एंटोनियो गुट्रेस तो इतनी पॉइंट बाते आपको जाननी थी इस करंट फेर के बारे में आज का अगला करंट फेर है हाले में किस परदेश से सुंद्री नामक बाग को लाकर उडीसा के सतकोसिया टाइगर रिजर्व में छोड़ा गया है तो उस परदेश का नाम है मध्य परदेश जहां से एक बाग को लाकर उडीशा के सथकोसिया टाइगर रिज्जरव में छोड़ा गया है और उस बाग का नाम था सुंदरी और देखें मध्धे परदेश के अंदर से कानहा राष्ट्री उद्यान से इस टाइगर को लाया गया है आप देखें और सथकोसय टाईगर हमें स्थित आब इसके बाते जाण लेते हैं मध्यपर्देश के बारे में देखें तो की कैपिटल है भुवनेश्वर और उडिसा के अंदर में जो मिनिस्ट्र है उनका नाम है नवीन पतना PayPal के जो ऊब कुछ इंहों म परदेश के बारे मैं मद्धे परदेश के बारे में जान प्रेजंट में जो मध्यप्रदिश के चीफ मिनिस्ट्र है उनका नाम है शिवराज सिंग चुहान और प्रेजंट में जो मध्यप्रदेश के गवर्णर वाहक राजेपाल के रूप में भी काम कर रही है और मद्य पदेश के अंदर राजेश के सबस्वा की संखिया ग्यारा है और लोग सबस्वा के संखिया 29 है तो इतनी इंपॉर्ण बाते आपको पता होनी जाई थी सक्रंट फेर के बारे में अगला कोशन है आजका अभी हाली में लोխसभा की किस پूर्व सदस्य का निधन हो गया है तो देखिए अभी हाली में लोगसभा की पूर्व सदस्य जिनका नाम है चैनुपति विध्या उनका निधन हो गया है और इनका निधन 18 अगस्त 2018 को आंध्यप्रदेश में दिल का दोरा पढ़ने से हो गया है और इनकी जो उम्र थी वो 84 एयर्स की थी और चैनुपति विध्या 1980 और 1989 में विध्या वाड़ा निर्वाचन छेत्र के कॉंग्रेस के एक प्रतियोगी के रूप में संसत में चुनी गई थी और इन्होंने महिलाओं की सेवाओं और उनके सम्मान के लिए जमना लाल बजाल पुरसकार भी जीता था और देखें इनके पीता का नाम था गोपा र ंत्रप्रदेश की क्या पिटल है है और प्रैजेंट में जो आंद्रप्रदीश की चीफ मिनिस्ट्र है उनका नाम है एंच न खınर बदेश के गवर्नर है उनका नाम है ए एस यह जा है वह एक अक्टूबर 1953 में हुआ था और आंधर परदेश के अंदर राजिस सभा के सदस्यों की संख्या 11 है और लोग सभा के सदस्यों की संख्या 25 है तो इतनी इंप्रदेश के बारे में जो कि आपके इंप्रणन हो सकती है तो अगला खरंड्ट फिर है 2018 अलबानी मेडिकल सैंटर पुरसकार कितने लोगों को दिया जाएगा तो देateurs iki रude में अलबानी मेडिकल सेंटर पुरसकार से सम्मानित किया जाएगे और इन्ह तीनों को शालीग कॉछ इन्होंने एमम्यूण ठेरपी इंची目 परमुख योगदान रिया है और कैंसर के उपचार के लिए इन्होंने क्रांतिकारी बदलाव भी लाए हैं और इन तीनों विज्ञानिकों को 26 सप्टेंबर 2018 में अलबानी मेडिकल सेंटर पुरसकार से सम्मानित किया जाएगा और पुरसकार के साथ ही साथ ही ने पांच लाख डॉलर का नगत पुरसकार भी दिया जाएगा अब देखे कुछ इंपॉर्ण बात है अलबानी मेडिकल सेंटर पुरसकार के बारे में जान लेते हैं इस पुरसकार की जो स्थापना है वो 2001 में हुई थी और इसकी जो स्थापना है वो मौरिस मार्टी सिल्वर मै द्वारा की गई थी आज का अगला कोश्चन है अभी हाली में फॉर्वसक ने दुनिया की सारवधिक कमाई करने वाली अभिनेत्रियों की सूची बनाई गई है जिसमें हॉलिवूड अभिनेत्री स्कार्लेट जोहांसन को कौन सा नंबर मिला है तो देखे इस साल जो फॉर जिनकी उम्र 33 वर्ष की है तो देखे फॉर्ब्स की अनुसार स्कार्लेट जोहांसन दुनिया के सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हॉली अभिनेत्री बन गई है और फॉर्ब्स की लिस्ट में दूसरे नंबर पे हैं एंजिलिना जोली और इस लिस्ट में तीसरे नंबर पे दो अभिनेत्री है इसमें शामिल थी जिसमें से दिपिका पादुकॉन छठे नंबर पर थी और प्रियंक का चोपड़ा दसवे नंबर पर थी पर इस साल 2018 में ये दोनों इस लिस्ट से बाहर हो गई हैं और आप पहले स्थान पर हैं स्कारलेट जोहांसन अब इसके बाद क आपको फॉर्ब्स के बारे में पता होनी चाहिए देगे फॉर्ब्स की जो स्थापना है वो 1917 में हुई थी और इसका जो हैड़कॉर्टर है वह न्यू यू यॉक में यू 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 यॉक में और इसके जो सीओ हैं उनका नाम है मिचल पैरलिस और स्टेव फॉर्विस और इसके जो फाउंडर हैं उनका नाम है बी सी फॉर्विस आज का अगला करंट फेर है हाली में ट्रेट्स प्लेट्फॉर्म पर लेंदेन करने वाला भारत का पहला पी एस यू बना है तो हाली में ट्रेट्स प्लेट्फॉर्म पर लेंदेन करने वाला भारत का पहला पी एस यानि कि public sector undertaking हाल बन गया है और देखिए हाल का पूरा नाम होता है हिंदुस्तान एयरनौटिक्स और देखिए trades का पूरा नाम होता है trade discounting system receivable और trades कई financial के माध्यम से सुक्षम लगू और मध्यम उद्मियों यानि कि MSME के वेपार प्राप्तियों के वित पोश्यन को सुभिधा जनक बनाने के लिए एक ओनलाइन इलेक्ट्रोनिक संस्था गर्त तंत्र है अगर आसान तरीकों में समझा जाए कि ट्रेड्स क्या होता है तो ट्रेड्स वैपार से रिलेटिड लेंदिन करने का एक प्लैट्फोर्म होता है अब इसके बाद कुछ इंपॉर्ण बाते हाल के बारे में जान लेते हैं देखें जैसे कि मैंने हाल का पूरा नाम आपको बताई दिया हिंदूस्तान एरनौटिक्स लेमिटेड और इसका जो हैड़कोर्टर है वह बैंगलूरू में है और इसकी स्थापना 1940 में हुई थी और इसके जो फाउंडर के बारे में अगला करंट फेर है हाली में बाफ्टा का ब्रिटानिया पुरसकार किसने जीता है तो हाली में बाफ्टा का ब्रिटानिया पुरसकार स्टीव मैक्यूएन ने जीता है और यह ब्रिटिश के डारेक्टर है स्टीव मैक्यूएन देखें स्टीव मैक्यूएन ब् ब्रिटैनिया पुरसकार मिलेगा और देखें जो ब्रिटैनिया पुरसकार है वो मुवी के डारेक्टर्स को दिया जाता है अगला करेंट फियर है ईए यू ने ग्लोबल लाइबिल्टी इंडेक्स 2018 जारी किया है और आपको यह बताना है कि उसाका को कौन सा स्थान मिला है त पहला स्थान वियना को मिला है और दूसरा स्थान मैल बॉर्न को मिला है और तीसे नंबर पर है और साका और देखें ईए यू ने कुल 140 शहरों की सूची बनाई थी जिसमें उनकी जीवन की स्थितियों के अधार पर रैंकिंग की गई थी और इस लिस्ट में दो भारती शह अब इसके बाद कुछ इंपॉर्ण बाते इए यू यानि की इकनॉमिक्स इंटेलिजन्स यूनिट के बारे में जान लेते हैं इसका जो हैड़कॉर्टर है वो लंडन में है UK के अंदर लंडन में और इसकी जो स्थापना है वो 1946 में हुई थी तो इतनी इंपॉर्ण बाते तो 2018 को DGA यानि की डारेक्टर्स गिल्ड ओफ अमेरिका से एंगल ली को समानित किया गया है और इनकी जो उम्र है वो 63 एर्स की है और ये एक आसकर विजेता भी रह चुके हैं और 18 अक्टूबर 2018 को न्यू योक शहर में DGA थीएटर आयोजित किया जाएगा अब देखें DGA यानि की डारेक्टर गिल्ड ओफ अमेरिका क्या होता है तो देखें DGA ओनर्स जो है वो उन व्यक्तियों और संस्थाओं को दिया जाता है जिन्होंने फिलम और टेलिवीजिन में अमेरिकी संस्कृती में विशिष्ट योगदान दिया है और ये ओनर पहली पहले है उनका नाम है मेचल अप्टेड अगला कोश्चन है आज का आइरिस स्कयन परमानी करन सुविधा पेश करने के लिए देश में कौन सा बैंक देशja पहला बैंक बन गया है तो आइरिस सकयन पर मानी करन सुविधा पेश बन गया है और इसी के साथ ही साथ पर्धान मंत्री जीवन ज्योती बीमा योजना पर्धान करने वाला जो पहला बैंक है वह एर्टेल भुक्तान बैंक बन गया है अब देखें यहां पर नाम आया है एक्सिस बैंक का तो आपको एक्सिस बैंक के बारे में पता होना चाहिए धापना है वह नाम है संजीव मिस्रा इतनी इपरन्ट बाते थी थी एक्सिस बैंक के बारे में तो फ्रेंड्स यह थे 20 अगस्त के करंट अफ्यर्स और जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में गहा था कि लास्ट में दो कोश्टन आपको टेस्ट कि लिए दिये जाएंगे सबसे पहले हम वो डिसकस कर लेते हैं जिसमें से सबसे पहला कोशन है आपका फीफा वीश्व रैंकिंग में भारतिय फुटबॉल टीम की रैंकिंग क्या है तो इन चार उप्षिन में से आपको अंसर बताना है कि फीफा वीश्व रैंकिंग में भारतिय फुटबॉल टीम की ranking कौन सी है और दूसरा question है जो कि आपकी test के लिए है विश्व मानविये दिवस कब मनाया जाता है इसका answer भी आपको इस चारों option में से देना है बहुत easy question है और important भी है तो आपको बताना है कि विश्व मानविये दिवस कब मनाया जाता है तो इन दोनों questions के answer आपको comment box में देन करते हैं तो हम आपसे मिलते हैं next lecture में 21st August के साथ thank you